Hello students, welcome to upciss Tally Prime series का लेक्चर नंबर 61 है और आज हम इस वीडियो में एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन देंगे आप सभी लोगों को, तो इस वीडियो को पूरा देखें। तो चलिए यहाँ पर शुरू करते हैं। तो जैसा कि आपको पता है कि अभी तक हम tally prime में काफ़ी कुछ कवर कर चुके हैं, तो यहाँ पर हम अपना चैनल ओपन करते हैं upciss और आपको दिखाते हैं कि अभी तक हम क्या क्या चीज़ें कवर कर चुके हैं। तो यहाँ पर हम प्लेलिस्ट में चलते हैं और ओपन करते हैं tally prime की प्लेलिस्ट। तो यहाँ पर इसको हम ओपन करते हैं। तो यहाँ पर हमने पूरा tally prime को बेसिक से स्टार्ट किया था फर्स्ट लेक्चर से, और धीरे धीरे करके यहाँ पर हमने service organisation, manufacturing organisation, inventory management with GST ये सब कुछ कवर कर चुके हैं। ठीक है, तो यहाँ पर जो हमारा लास्ट वीडियो था वो था लेक्चर नंबर 60, जिसमें यहाँ पर हमने फिजिकल स्टॉक वेरिफिकेशन की एंट्री देखी थी जो कि मैन्युफैक्चरिंग ऑर्गेनाइजेशन से रिलेटेड थी। ठीक है, अब इसके बाद आगे हम टीडीएस पढ़ने वाले थे और काफ़ी स्टूडेंटों को इसके बारे में भी पता होगा कि हमारे ही चैनल पर एक दूसरी प्लेलिस्ट है जो कि tally ERP 9 की है। ठीक है, यहाँ पर आपको दिखा देते हैं tally ERP 9 की ये रही सीरीज जिसमें 72 लेक्चर अपलोडेड है। तो यहाँ पर tally ERP 9 की जो सीरीज है ये भी पूरी कंप्लीट हो चुकी थी और यहाँ पर tally ERP 9 की जो सीरीज थी इसमें लास्ट के जो वीडियो लेक्चर थे इसमें हमने Tally ERP and Tally Prime के कंपेरिजन के वीडियो यहाँ पर हमने डाले थे, जिसमें हमने टीडीएस भी पढ़ाया था और यहाँ पर हमने काफ़ी कुछ tally prime के फीचर भी कवर किए थे। तो यहाँ पर अब ये वीडियो हम दोबारा रिपीट नहीं करना चाहते, तो ये जो आपका टीडीएस है और जो tally prime के फीचर हैं वो आपको इसी सीरीज से देखने हैं। ठीक है, और बाकी यहाँ पर हमने इसको जो है tally prime वाली प्लेलिस्ट में भी इन वीडियो को लास्ट में यहाँ पर हमने जोड़ दिया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर लेक्चर नंबर 60 के बाद में यहाँ पर 61 जो अभी वीडियो यहाँ पर रिकॉर्ड हो रहा है ये आ जाएगा, फिर उसके बाद 62, 63 इस तरह से यहाँ पर ये सीरीज पूरी लास्ट तक 68 तक रहेगी। और इसके बाद में हमारा जो लास्ट लेक्चर होगा लेक्चर नंबर 69, तो इसमें हम बात करेंगे tally prime के सर्टिफिकेट के बारे में कि उसकी क्या प्रोसेस है और कैसे आपको मिलेगा। ठीक है, तो यहाँ पर I think आपको बात समझ आ गई होगी क्योंकि हम tally ERP में वो सारी चीज़ें पहले ही पढ़ा चुके हैं, तो यहाँ पर हम वीडियो रिपीट नहीं करना चाहते। ये सारी चीज़ें आप वहाँ से देख सकते हैं, हालांकि उन वीडियो को हमने इसी प्लेलिस्ट में यहाँ पर जोड़ दिया है। ठीक है, तो यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। और बाकी यहाँ पर अगर हम बात करें वेबसाइट में इसके जो नोट्स हैं टीडीएस वगैरह के या जो आगे चीज़ें हम पढ़ेंगे तो वो आपको नोट्स में जा करके, ठीक है, अभी तक जो आप पढ़ रहे थे वो tally prime में मिल रहा था, लेकिन टीडीएस के जो नोट्स है वो आपको tally ERP में मिलेंगे। ठीक है, tally ERP study material इसको आप ओपन करेंगे तो यहाँ पर लास्ट में जा करके आपको यहाँ से मिल जाएंगे टीडीएस के नोट्स। ठीक है, तो ये आप देख सकते हैं, हालांकि उसमें हमने वीडियो में बताया भी है जो ये वाले आपके वीडियो रहेंगे। और बाकी यहाँ पर अभी भी हमें कुछ ऐसे कमेंट देखने को मिल जाते हैं कि हम tally prime सीखें या फिर tally ERP। ठीक है, तो देखिए दोनों ही सॉफ्टवेयर है, tally ERP का अपडेटेड वर्जन है tally prime, तो आप ERP सीखें तब भी आप प्राइम पर वर्क कर सकेंगे या फिर आप प्राइम सीखते हैं तब भी आप tally ERP पर वर्क कर सकेंगे। और अगर बात करें करंट टाइम में क्या सीखना चाहिए, अगर आप बिगिनर हैं तो अगर आप बिगिनर हैं तो आप tally prime से स्टार्ट कर सकते हैं और tally ERP भी आप थोड़ा थोड़ा यूज कर लें। ठीक है, तो दोनों सॉफ्टवेयर जो हैं वो आपको यूज़ करना आ जाएंगे। और बाकी अगर हम बात करें प्रैक्टिकल रियल लाइफ में यूज़ किसका अभी करंट टाइम में चल रहा है, तो वहाँ पर अभी tally ERP ही यूज़ में चल रही है, बाकी जो फ्यूचर है वो tally prime के साथ में है। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें आप ध्यान रखें। बाकी अगर कोई दिक्कत है तो आप कमेंट करें। और बाकी अब आने वाली जो सीरीज होगी वो ओ लेवल की होगी, क्योंकि ओ लेवल के भी जो स्टूडेंट्स हैं वो काफ़ी परेशान हैं, वहाँ पर ओ लेवल की मांग कर रहे हैं, तो अब यहाँ पर हम शिफ्ट हो रहे हैं ओ लेवल पर।
और बाकी इसका जो लास्ट लेक्चर होगा वो लेक्चर नंबर 69, उसमें हम tally prime सर्टिफिकेट के बारे में बात करेंगे और उसके बाद हमारी सीरीज स्टार्ट होगी O level M three and M four. ठीक है, तो मिलते हैं अगली वीडियो में। Okay, so thanks for watching this video.